Hello students, welcome to in my channel Smart Study. Students, आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर टू करेंगे, जो कि क्लास एट्थ की है और सब्जेक्ट है बेटा साइंस। बेटा ये वर्कशीट 16 सितंबर 2020 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले बेटा प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की worksheet micro organism. Micro organism play an important role in our lives. Micro organism help us in making many kind of food products. They are also use for various purpose like. तो हमने पिछली वर्कशीट में भी बेटा माइक्रो ऑर्गेनिज्म के बारे में देखा था कि कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमारे लिए हार्मफुल होते हैं, जबकि कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमारे लिए यूज़फुल होते हैं। तो आज की वर्कशीट में यूज़फुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म के बारे में हम पढ़ेंगे। तो आइए देखते हैं क्या-क्या यूजेस हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म के। तो नंबर वन देखिए बेटा, मेकिंग चीज़। चीज़ बनाने के लिए बेटा हमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ज़रूरत होती है। मेकिंग ब्रेड, ब्रेड बनाने के लिए भी हमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ज़रूरत होती है। Decomposition of organic waste, manure बनाने के लिए भी बेटा हमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ज़रूरत होती है। मेडिसिनल प्रिपरेशन के लिए भी, मेडिसिन्स बनाने के लिए भी बेटा किसकी ज़रूरत होती है हमें? माइक्रो ऑर्गेनिज्म की। नाइट्रोजन फिक्सेशन, अभी हम इसके बारे में आगे किसी वर्कशीट में पढ़ेंगे। नाइट अभी के लिए याद करो कि नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए भी किसकी ज़रूरत होती है? माइक्रो ऑर्गेनिज्म की। Beside this, they are also used making pickles, butter dosa and idli and alcohol. इसके अलावा देखो पिकल्स बनाने के लिए, batter of dosa, idli and alcohol बनाने के लिए भी हमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ज़रूरत होती है। In agriculture they are use to increase soil fertility. Soil की फर्टिलिटी को भी इंक्रीज करने में भी हमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ज़रूरत होती है। तो देखो कितना यूजफुल है बेटा माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमारे लिए, चीज़, ब्रेड, मेन्योर, मेडिसिन्स बनाने के लिए। इसके अलावा डोसा, इडली, पिकल्स बनाने के लिए, सॉइल फर्टिलिटी के लिए भी हमें किसकी ज़रूरत होती है? माइक्रो ऑर्गेनिज्म की। तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमारे लिए बहुत यूजफुल है। तो आइए देखते हैं आगे क्या दिया गया है बेटा वर्कशीट में। Pinky ask her teacher, ma'am you told us the curd is prepared by micro organism. तो कर्ड किससे बनता है बेटा? Micro organism. But my mom just added little bit of curd to warm milk at night and same milk turn into curd in the morning. How it is possible? तो अब क्या कह रही है देखो पिंकी क्या कह रही है कि मैम आपने बताया था कि जो कर्ड है वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म से बनता है, लेकिन उसकी मम्मा ने क्या किया, लिटिल बिट ऑफ कर्ड, थोड़ा सा कर्ड लेके, थोड़ा सा दही लेके उसे वार्म मिल्क में मिक्स किया और रात को छोड़ दिया। नेक्स्ट मॉर्निंग में क्या था, जो मिल्क था वो किस में कन्वर्ट हो गया, कर्ड में, दही में बन गया। How it is possible?
अब देखिए teacher respond, Pinky, a bacteria name lactobacillus is present in the curd. Your mother added little bit of this curd to the warm milk. The bacteria reproduce and multiply in the milk at suitable temperature and convert into curd. But remember one thing that the milk used for making curd should neither too hot nor too cold, but it should be little warm only. तो देखो अब यहाँ पे क्या समझाया जा रहा है बेटा, टीचर ने बोला कि जो कर्ड है दही के अंदर लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया होता है। बेटा आपको ये बहुत अच्छे से याद करना पड़ेगा, इस बैक्टीरिया का नाम आप कई बार रिपीट करें जिससे कि क्या होगा आपको वो याद हो जाएगा। तो दही में, कर्ड में क्या होता है, लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया होता है। जब, अ, पिंकी की जो मदर थी उन्होंने क्या किया, जब भी हम दही जमाते हैं तो हम क्या करते हैं, थोड़ा सा जो दही है वो क्या करते हैं, वार्म मिल्क में, थोड़े गर्म गुनगुने मिल्क में हम क्या करते हैं उसे ऐड करते हैं, जिससे कि क्या होता है ये लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया कहाँ पहुँच जाता है, उस वार्म मिल्क में चला जाता है। वहाँ जाके वो क्या करता है, रिप्रोड्यूस होता है और मल्टीप्लाई होता है, अपने नंबर्स को बढ़ाता है। और क्या करता है, इसके लिए सुटेबल टेम्परेचर चाहिए। और क्या करता है, जब वो मल्टीप्लाई होता है तो जो मिल्क है वो किस में कन्वर्ट हो जाता है, कर्ड में कन्वर्ट हो जाता है। But should remember one thing, आपको क्या याद, याद रखना है यहाँ पे कि जो मिल्क ले रहे हैं वो नाइदर हॉट, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए और क्या नहीं होना चाहिए, टू कोल्ड, और बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं होना चाहिए। कैसा होना चाहिए, वार्म, लिटिल वार्म होना चाहिए। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आइए अब इसके क्वेश्चन आंसर करते हैं बेटा हम। देखिए क्या है, how curd is prepared from milk and what are two things required to make curd. तो अभी हमने देखा कि क्या चीज़ चाहिए होती है मिल्क बनाने के लिए बेटा, एक तो little, little bit of curd चाहिएगा और मिल्क चाहिएगा। और कैसे बनता है तो देखिए ये रहा इसका आंसर। अब bacteria name lactobacillus is present in the curd. Your mother added little bit of this curd to warm milk. The bacteria reproduce and multiply in the milk and suitable temperature and convert into curd. ठीक है स्टूडेंट, तो आइए करते हैं इसका आंसर। आप यहाँ से भी लिख दीजिए और आइए आपको इसका आंसर लिखवाती हूँ बेटा। तो आइए करते हैं बेटा इसका आंसर। फर्स्ट का आंसर है बेटा, curd contain lactobacillus bacteria. When added a little curd of to milk, this lactobacillus bacteria is reproduced and multiply at the suitable temperature and convert the milk into curd. A little curd and a milk are needed to make curd. ठीक है स्टूडेंट, तो ये है आपका फर्स्ट का आंसर। एक बार फिर करवा देती हूँ बेटा, curd contain lactobacillus bacteria. When added a little curd to make this lactobacillus bacteria is reproduced and multiply at the suitable temperature and convert the milk into curd. A little curd and milk are needed to make curd. आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं बेटा हम।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बेटा, which bacteria is found in the curd. Curd में कौन सा बैक्टीरिया होता है बेटा, ये आपको याद करना पड़ेगा, लैक्टोबैसिलस। कौन सा बैक्टीरिया है, आप कई बार इसको रिपीट किए, कई बार बोलिए बेटा, कौन सा बैक्टीरिया है, lactobacillus. Which bacteria is found in the curd, बोलिए लैक्टोबैसिलस। वेरी गुड। नेक्स्ट देखिए, write any four uses of micro organism. Micro organism के फोर यूजेस बताने हैं, तो बेटा यहाँ पे बहुत अच्छे से दिया गया है, आप नंबर वन टू थ्री डाल के यही पूरा पैराग्राफ यहाँ से ये लिख सकते हैं। तो number one making cheese, number two making bread, number three decomposition of organic waste manure, number four medicinal preparation, number five nitrogen fixation, number six पे आप लिख सकते हैं they are also use to making pickle, batter of dosa, idli and alcohol. नहीं, ये नंबर सिक्स पे हो जाएगा। और नंबर सेवन पे in agriculture they are use to increase soil fertility. तो कोई भी फोर लिखने हैं ना आपको, कोई भी फोर लिख दीजिएगा बेटा, और इनको याद भी करना है आपको, लर्न करने हैं ये सारे क्वेश्चन आंसर, बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चे ये। आइए अब नेक्स्ट देखते हैं बेटा क्या दिया गया है। Which milk product make you happy when you eat them. तो कौन सा मिल्क प्रोडक्ट है जिसे आप ईट करते हैं, जब इसे खाते हैं आपको बहुत अच्छा लगता है, तो कौन से प्रोडक्ट हैं बेटा, उनके नाम लिखने हैं। तो मैं, मुझे जो प्रोडक्ट अच्छे लगते हैं उनके नाम लिखवा देती हूँ, बट आप वो प्रोडक्ट्स लिखिएगा जो आपको अच्छे लगते हैं। तो आइए करते हैं इसका आंसर बच्चे। तो देखिए क्या होगा बेटा इसका आंसर लास्ट क्वेश्चन का, I love to eat milk, ice cream, cheese, paneer. बेटा मुझे तो ये चीज़ें अच्छी लगती है, अगर आपको कुछ और अच्छा लगता है तो आप यहाँ पे वो ऐड कर सकते हैं, वो लिख सकते हैं। तो I love to eat milk, ice cream, cheese, paneer, है ना, आपको जो अच्छा लगता है आप यहाँ पे वो लिख दीजिएगा। तो बेटा आज की वर्कशीट आपकी कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.